Hello friends, welcome back to my channel. I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे और आप लोगों के प्यार आशीर्वाद की वजह से मैं भी बहुत अच्छी हूँ। आज कोई वीडियो नहीं है, व्लॉग नहीं है, क्योंकि आजकल इतना टाइम नहीं हो पा रहा है। मेरा थोड़ा सा शॉपिंग वगैरह चल रही है शादी की, क्योंकि फैमिली में शादी है तो मुझे जाना है, उसी की शॉपिंग चल रही है। आजकल मैं अपनी प्रिपरेशन में लगी हुई हूँ। तो मैंने क्या क्या प्रिपरेशन करी है मैं आपको दिखा देती हूँ, क्या क्या तैयारियाँ की है। तो मैंने ना ऑनलाइन ऑर्डर किए थे अपने लिए दो तीन चीज़ें, तो वो मेरी आ चुकी हैं। तो मैंने सोचा क्यों लोग क्यों ना आप लोग के साथ भी शेयर करूँ अपनी खुशी। तो चलिए आपको दिखाती हूँ मैंने क्या क्या ऑर्डर किया था। आई होप आप लोग को भी पसंद आएगा। आप लोग ज़रूर अपना कमेंट करके बताइए बताइएगा आप लोग को कैसे लगे। तो शादी की चल रही है शॉपिंग, तो शादी की शॉपिंग हो और लेडीज़ कुछ लेना ऐसा तो हो नहीं सकता है। तो मैंने शॉपिंग मेरी चलती रहती है, पर अभी शादी की शॉपिंग हुई है तो मैं आपको दिखाती हूँ मैंने क्या क्या चीज़ ली है। तो आज ऐसा लग रहा है जैसे मैंने ही घर में पूरी सेल लगा दी हो कपड़ों की। तो आपको मैं दिखाती हूँ एक एक करके मैंने शादी के लिए क्या क्या ख़रीदा है। तो चलिए अपनी आंखें एकदम खोल के बैठिएगा और बताइएगा मुझे ज़रूर आप लोग को कैसे लगे। <clears throat> वैसे एक तो मैंने लहंगा बनाया है, वो अभी मैंने दे रखा है, तो वो अभी मैं नहीं दिखा सकती हूँ। बाकी जो कपड़े मैंने रेडी करे हैं वो आपको दिखाती हूँ, और जो जो मेरा ऑनलाइन अभी सामान आया है वो भी आप लोग को दिखा रही हूँ। तो देखते रहिएगा और बताइएगा अपने अपने कमेंट करके कि आप लोग को कैसा लगा मेरी ऑनलाइन शॉपिंग। वैसे मैं पहले इतना नहीं करती थी ऑनलाइन शॉपिंग, बट मुझे जब से करना आ गया ना ऑनलाइन शॉपिंग, तब से मैं करती रहती हूँ। तो ऑनलाइन शॉपिंग ही इसलिए बनाई है करने के लिए। तो पहले मुझे इतने अच्छे नहीं नहीं लगते थे, पर अब प्रोडक्ट काफ़ी अच्छे आते हैं ऑनलाइन भी। दुकान में जाओ, इतनी दुकानें छाननी पड़ती है, फिर कहीं जाके हमको एक पीस पसंद आता है, फिर उसमें हमें दुकानदार के संग कितनी कितना बार्गिंग करनी पड़ती है कि कम कर दो। देखिए दुकानों में हम जाते हैं कपड़े लेने, तब भी तो हमें दस दुकानों में जाना पड़ता है, तब जाके हमें कोई एक पीस पसंद आता है। फिर वो एक एक पीस जो हमें पसंद आता है उसके पीछे भी हमें दुकान वाले से कहना पड़ता है, भैया इसमें इतना कम कर दो, इतना ये कर दो, इससे तो अपना ऑनलाइन देखो, जो पसंद आ रहा है ले लो, नहीं पसंद आ रहा तो बाद में रिटर्न कर दो। तो आपको चलिए ज़्यादा बातें नहीं करती हूँ, मैं बातें करने लग जाऊँगी तो आपका पूरा दिन ऐसे चले जाएगा, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा बोलती हूँ। मुझे ऐसा लगता है, मेरे हस्बैंड कह रहे हैं कि तुम बहुत ज़्यादा बोलने लग गई हो। अब क्या करूँ, यूट्यूब बोलने वाली चीज़ है, यूट्यूब में हम बोलेंगे नहीं, चुप बैठे रहेंगे तो हमारा चैनल कैसे चलेगा, बोलना तो हमें पड़ेगा ही। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको दिखाती हूँ मैंने क्या क्या मंगाया है, तो प्लीज़ देखिएगा ज़रूर और अपने कमेंट ज़रूर कीजिएगा, ठीक है, वीडियो पूरी देखिएगा। ये है मेरा पार्सल और ये मैंने ना ओपन कर दिया है। सबसे पहले मैं दिखाती हूँ आपको अपनी हल्दी की साड़ी, ये भी मैंने ऑनलाइन ही मंगाई थी। प्लीज़ ज़रूर बताइएगा आप लोग को कैसी लगी। ये है देखिए, सिंपल सी साड़ी है, कुछ नहीं है ज़्यादा, सिर्फ एक सिंपल बॉर्डर है।
और जॉर्जेट का कपड़ा है ये देखिए, और काफ़ी अच्छी है। और ये इसका मैंने ब्लाउज़ रेडी करवाया है, ये इसका ब्लाउज़ है। तो ये हो गई मेरी हल्दी की साड़ी, ये देखिए काफ़ी सुंदर है और काफ़ी अच्छा लगा मुझे ऑनलाइन भी। तो चलिए इसको साइड रख देते हैं। और एक मैंने बनाया है सूट, ये देखिए, ये देखिए ये है शॉल, सूट का गर्म सूट है, ये है शॉल और ये है सूट और ये है पैंट प्लाजो। तो ये मेरा सूट, एक सूट भी चाहिए क्योंकि जाड़ों के दिन है, तो ये गरम सूट मैंने बनाया है, ठीक है। नेक्स्ट आपको दिखाते हैं। आप लोग जैसे जानते ही हैं जाड़ों के दिन है, जाड़ों के दिन में या तो स्वेटर चाहिए, कोट वगैरह चाहिए। तो स्वेटर वगैरह मेरे पास थी, कोट नहीं था। कोट था पर वो काफ़ी टाइम हो गया था, उसको पुराना हो गया था। तो पुराना हो गया था तो पुराना तो पहन नहीं सकती थी ना, इसलिए मैंने नया मंगा लिया। तो चलिए आपको दिखाती हूँ कोट, मुझे तो बहुत ज़्यादा पसंद आया है। और तो औरतें ना जितनी ज़्यादा शॉपिंग कर ले उतना कम है। पता है मुझे ये पसंद आ गया, उसके बाद मैंने अपने हस्बैंड से कहा, हस्बैंड जी एक और मंगा लूँ क्या, सही है? मेरे हस्बैंड ने सिर्फ मुझे एक ही बात कही, कहा ऐसे तो तुम्हें रोज़ पसंद आते रहेंगे, रोज़ मंगाती रहोगी। उनका ये बात भी ये सही कह रहे हैं, इसलिए मैंने अभी फ़िलहाल इन्हीं में संतुष्टि कर ली है। काफ़ी पसंद आए ना मुझे, इसलिए मेरा मन किया और मंगा लूँ। तो चलिए मैं आपको दिखाती हूँ कौन कौन से कलर मंगाए हैं मैंने कोट में। ये है मेरा कोट, ये मैंने मंगाया है ब्लैक कलर का। आप लोग बताइएगा इसका प्राइस कितना होगा, ठीक है। आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कितने का प्रा-, कि, क्या प्राइस होगा मेरे कोट का। और काफ़ी अच्छा कोट है, ये मुड़ नहीं रहा है इसका कॉलर। और जिस दिन मैं पहनूंगी उस दिन तो आपको दिख ही जाएगा मेरी वीडियो में। काफ़ी अच्छा है। और देखिए लुक वाइज भी बहुत अच्छा है। यहाँ से फ्रॉक टाइप में है, नीचे से जैसे ये लुक आता है ना इस टाइप में, तो ऐसा लुक है। एक कोट ये है मेरा और एक कोट मैंने ये मंगाया है, ये देखिए मेहर मेहरून कलर कह लीजिए आप इसे, हल्का सा इस टाइप में है ये पिंक सा। और ये है मेरा सेकंड कोट, एक में एक ब्लैक हो गया और एक पिंक हो गया। ये मंगाए हैं मैंने दो कोट, काफ़ी अच्छे हैं। आज पूरी की पूरी मेरे कमरे में ना सेल लगी हुई है, देखिए कोट कोट सूट, ये सूट, ये साड़ी, तो सारी कपड़ों की सेल लगा रखी है आज मैंने पूरे कमरे में।
आज ऐसा लग रहा है ना कि मैंने ही घर में पूरी सेल लगा दी है कपड़ों की। और ये देखिए अब इन सबको मैं संभाल देती हूँ फटाफट से, क्योंकि मेरा बेटा आने वाला है स्कूल से। वो बोलता है, मम्मी, अपने आप, अपने लिए तो आप लेती रहती हो, मेरे लिए बहुत कम लेती हो। उसके लिए भी मैंने लिए हैं अभी बीच में काफ़ी सारे कपड़े। तो चलिए मैं इनको फटाफट से संभाल देती हूँ। आज पूरा मेरा कमरा ऐसा हो रखा है कि जैसे मैंने कितनी सारी शॉपिंग कर ली होगी। और लिए हैं मैंने कुल पाँच ही कपड़े लिए हैं, ज़्यादा कुछ नहीं लिया है। तो चलिए, अब मिलती हूँ मैं आपसे थोड़ी देर बाद जब मेरा बेटा आ जाएगा। अभी फ़िलहाल मैं कमरा साफ़ करती हूँ, उसके बाद आप लोगों से मिलते हैं। तो मेरा बेटा आ चुका है स्कूल से और बेटे की फरमाइश क्या हो रही है अब खाने की? बताओ।
फ्राइड राइस
दाल चावल बना रखे अचार है, सलाद है, सब कुछ है। पर मेरे बेटे को अब खाना है फ्राई राइस तो अब मैं बनाने जा रही हूँ फ्राई राइस।
मम्मा
ठीक है, चलिए फ्राई राइस बनाते हैं। देर हुई थी क्योंकि बेटे को जाना था ट्यूशन तो मैंने फटाफट से उसके लिए फ्राई राइस बना दिए। तवे पर ही ज़्यादा देर नहीं लगाई क्योंकि फिर उसको आधे घंटे बाद ट्यूशन जाना है। तो चलिए फटाफट फ्राई राइस बना के बेटे को दे देते हैं। देखिए कितने टेस्टी फ्राई राइस बने हैं। हाँ मैंने बेटे को दे दिया है पुलाव खाने के लिए।
पुलाव?
पुलाव।
फ्राइड राइस।
फ्राइड राइस चलिए खा लीजिए फटाफट। और धैर्य खा रहा है अपना फ्राइड राइस। और यहाँ देखिए अभी कुछ काम इसका पेंडिंग हो रखा है तो वो भी करना है इसको।
कोई पेंडिंग नहीं है वो तो मैं कर रहा हूँ।
चलो ठीक है। बच्चों को बिल्कुल टाइम नहीं मिल पाता आजकल है ना? बहुत बिज़ी लाइफ है है ना? <laughs> खा लो आराम। चलिए अभी मिलते हैं आपसे थोड़ी देर बाद। इसको ट्यूशन वूशन की रेडी करते हैं उसके बाद आप लोग से मिलेंगे। ठीक है? चलो खाना खा लो। चलिए। तो मेरा हीरो एकदम रेडी हो चुका है ट्यूशन जाने के लिए। जस्ट अभी साढ़े तीन बजे स्कूल से आया है और अब फिर टाइम हो गया है इसका ट्यूशन जाने का। और फटाफट से खाना खा रहा है।
चार। चार बजे।
चार बजे से ट्यूशन है। फटाफट खाना खा रहा है एकदम रेडी शेडी होके। मेरा बाबू। गरम हो रहा है, गरम, गर्मा गरम। <laughs> चलो चलो, खा लो।
Two hours later.
तो मैं सब्ज़ी बनाने लग गई थी तो आज हमारे घर आई है दीदी की बेटी।
अरे हाँ जाओगे।
और धैर्य काफ़ी खुश हो गया है क्योंकि उसकी दीदी आ चुकी है यहाँ एक आध दिन रहने के लिए।
कपड़े इतने
<laughs> ये धैर्य बोल रहे हैं, आप अपने कपड़े लेके आए नहीं, आपके कपड़े पहने ही तो मेरा बेटा काफ़ी खुश हो चुका है अपनी दीदी के आने से।
अरे यार। मैं कह रहा था आ जाएँगी कल आएँगी।
आ गई है, आ गई है। तो दीदी को कपड़े दे दूँ आपके?
कह रहा दीदी आप कपड़े लेके आए हो। तो चलिए अब बच्चे खुश हो गए हैं और मैं अब करती हूँ कुछ खाने की तैयारी।
थैले में। और बैग।
देखते हैं क्या बनाती हूँ। वैसे तो मैंने मटर छिल रखे हैं तो सोच रही हूँ मटर आलू बनाऊँ। तो चलिए वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करते हैं, वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। आप लोग को एक अपडेट दे दी है मैंने, तो बस अभी जो बाकी आगे जो कुछ लेकर आऊँगी वो भी आप लोग को वीडियो में ज़रूर दिखाऊँगी। तो अब हो गया है पढ़ाई का टाइम, तो चलिए बेटे को पढ़ने बैठाती हूँ और वीडियो को यहीं पे एंड करती हूँ। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए bye bye, thank you for watching.